जय हिंद दोस्तों, siddharth bhaiya की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कुछ सालों में जापान सुनसान हो जाएगा। अगर बच्चे पैदा नहीं किए, शादी नहीं की, तो एक दिन जापान वीरान हो जाएगा। 27 फरवरी 2024 को, यानी कि परसों, जापान के हेल्थ मंत्रालय ने एक चौंका देने वाली चिंताजनक रिपोर्ट साझा की है। वो रिपोर्ट वाकई में किसी भी कंट्री के लिए बहुत ही चिंताजनक है। रिपोर्ट में यह कहा जा रहा है कि जापान का जो नया बर्थ रेट है वो अब तक के जापान के इतिहास में सबसे कम है और यही है चिंताजनक। इस रिपोर्ट को चौंका देने वाली खबर कहा जा रहा है। जापान वो शहर है दोस्तों जो कि तकनीकी दुनिया में बड़ा ही आगे हुआ करता था। जापान वो शहर है दोस्तों जो कि 1900 में, मतलब अगर हम, जब भारत अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था, 1900 में जापान में पूरे वर्ल्ड की सबसे तेजी से बर्थ रेट हो रही थी। सोच के देखिए, उनकी बर्थ रेट उस टाइम पे इतनी थी कि लगभग तीन परसेंट, चार परसेंट, पांच परसेंट जो उनकी टीएफआर था। साथ ही में जापान एक ऐसी, ऐसी कंट्री है, छोटू सा आइलैंड है। इस छोटू से आइलैंड ने कितनी बड़े बड़े आविष्कार किए। वो, वो कंट्री जिस पर दो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए गए, उसके बाद भी ये कितनी तेजी से बढ़ा है। लेकिन अब एक समस्या जो जापान के पास आ खड़ी है, उसका निवारण अगर 2030 से पहले नहीं किया गया तो फिर जापान की पूरी अर्थव्यवस्था संकट में होगी। आइए जिक्र करते हैं कि आखिर ये पूरा मामला है क्या। दोस्तों, कहा यह जा रहा है कि जापान में ना गांव वीरान हो गए हैं, गांव में कोई रहना ही नहीं चाहता। गांव से लोग शहर में पलायन हो गए हैं अच्छी जिंदगी के लिए, नौकरी के लिए और एक पैसे रुपए के लिए। कहा यह जा रहा है कि जापान की सरकार ने जापान के कर्मचारियों को कुछ पैसे दिए हैं कि जाओ भैया तुम जापान के गांव में जाके काम करो, वहां से काम करो। उनका यही है कि लोग अगर गांव से काम करेंगे उनके पास टाइम होगा, बच्चे पैदा कर सकेंगे, लोगों के पास सोशल होने का वक्त मिलेगा और बैलेंस, संतुलन बना रहेगा। लेकिन क्या इतना करना ही किसी देश के लिए काफी है? बिल्कुल नहीं। और भी सुनिए क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। प्रॉब्लम्स ये आ रही हैं कि जो लोग गांव से उठकर शहर आ रहे हैं वो शहरीकरण, शहरी विकास में खो जा रहे हैं। जब लोग गांव से शहर आ रहे हैं तो बच्चा पैदा नहीं करना चाहते, क्योंकि शहर में वो फास्ट लाइफ है, वो इनकम इतनी ज्यादा है, बिल्स इतने ज्यादा पे करने पड़ते हैं, रेंट इतने ज्यादा हैं, फिर लोन होता है। लोग बच्चे पैदा नहीं करना चाहते हैं और अगर पैदा करना भी चाह रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही बच्चा, जो कि न्यूक्लियर फैमिली का कॉन्सेप्ट आ चुका है। ये एक बहुत बड़ा रीजन बन चुका है। साथ ही में अगर बच्चे पैदा नहीं होंगे तो ओल्ड एज बढ़ेगा। जापान में मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आज जो पॉपुलेशन है वो मात्र लगभग 12 करोड़ 50-60 लाख है। इतनी तो हमारे उत्तर प्रदेश में इससे भी ज्यादा है। उत्तर प्रदेश में लगभग 19-20 करोड़ की जनता आबादी है। एक राज्य भारत का जापान जापान के मतलब समझ रहे हैं आप, उस सिचुएशन में यह कहा जा रहा है कि अगर दो हज़ार 2030 तक, क्योंकि यही वो टाइम है जबकि जापान इन चार पांच सालों में फैसला ले ले, अपने पॉपुलेशन को एज न होने दे, किसी तरीके से वो काम करेगा। कहा यह जा रहा है कि 2070 तक यही जो पॉपुलेशन है ना, इनमें से इनमें से लगभग 30 प्रतिशत जनता जो है, अगर यही चलता रहा तो वो गायब हो जाएगी। मतलब कि करंट पॉपुलेशन को 30 परसेंट और कम कर दीजिए, वो पॉपुलेशन जीवित रहेगी 2017 70 में, और उसमें से उसमें से भी लगभग ये लगा लीजिए कि 8 करोड़ 30 परसेंट हो गया, साढ़े बारह करोड़ का लगभग 30 परसेंट हो गया, आठ साढ़े आठ करोड़, आठ साढ़े आठ करोड़ में से चार करोड़ जो जनता है वो पैंसठ साल के ऊपर होगी 2070 में। अब सोचिए कि आज से 2070 में आधी से ज्यादा जनता बूढ़ी है पैंसठ साल के ऊपर, तो सरकार के ऊपर कितना दबाव आएगा, उनकी सोशल सिक्योरिटी का, उनकी दवाइयों का, जो सैन्य व्यवस्था है उस पर कितना दबाव आएगा। ये क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि जापान के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि 2020 की तुलना में 2021 में 0.5 दशमलव का पॉपुलेशन कम हुआ है, और 2021 की तुलना में 2022 में 0.53 दशमलव का पॉपुलेशन कम हुआ है। इसी आंकड़े को देखते देखते अगर हम 2070 में जाएंगे तो आज की पॉपुलेशन के हिसाब से 30 प्रतिशत ज्यादा पॉपुलेशन कम हो जाएगी। ये सबसे बड़ा रीजन है। सो, ये आंकड़ा चौंका देने वाला है। ये देख रहे हैं आप, पिछले साल 2022 में ये देखा गया था कि बच्चे जो है, मतलब इनकी जो पॉपुलेशन है लगभग सात लाख सत्तर हजार है ना, number of birth previous year सात लाख सत्तर हजार थी, अब जो है सात लाख अंठावन हजार है। तो ये डिक्लाइन हो रहा है पिछले आठ सालों में, ये डिक्लाइन देखा जा रहा है, ये ट्रेंड देखा जा रहा है पिछले आठ सालों में। अगर इस इमेज को आप ध्यान से देखेंगे तो, क्योंकि बोर्ड काफी वाइट नजर आ रहा है, तो इस इमेज को ध्यान से देखेंगे नीचे जो है वो 1890 से लेकर 2030 का जिक्र हो रहा है, और यहां पर हो रहा है ये पॉपुलेशन इस वाले एरिया में दिखाई जा रही है, यहां पर है पॉपुलेशन। तो जापान पहले बड़े तेजी से इनकी ग्रोथ हुई है, देख रहे हैं आप, ये इनका लगभग पीक था मेरे हिसाब से इधर, लेकिन आज अगर हम बात करें ये 2023-24 के बारे में, तो इनकी पॉपुलेशन अब धीरे धीरे डिक्लाइन हो रही है। सो 2070 तक ये कहा जा रहा है कि इनकी पॉपुलेशन लगभग 8 करोड़ ही रह जाएगी, मतलब यहां पर ये एट सी आर रह जाएगी, और उसमें से भी चार सी आर जो हैं वो लगभग ओ एज ओल्ड व्यक्ति होंगे। ये जापान की खुद की ministry of Japan and welfare का आंकड़ा है। दूसरा देखिए, दूसरा है change in life versus birth rate. कहा यह जा रहा है कि 2005 में जापान ने कमाल कर दिया था, मतलब कि जितने लोग पैदा हो रहे थे उतने ही लोग मर रहे थे।
बैलेंस हो गया था। लेकिन जैसे जैसे 2008 आया, 2012 आया, फिर ये आंकड़ा कम होते गया, पैदा लोग कम हो रहे थे, मर लोग ज्यादा रहे थे। और ये समझ में नहीं आ रहा था सरकार को, क्यों? क्योंकि जापान में तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत है, जापान में अच्छा खाना खाते हैं, लाइफस्टाइल बहुत अच्छी है, लेकिन फिर भी लोग गुजर रहे थे। ऑफ कोर्स क्योंकि एज ज्यादा थी, इस वजह से लोग गुजर ज्यादा रहे थे और नई पीढ़ी के लोग कम पैदा हो रहे थे। अब इसी इमेज में देख लीजिए, ये आंकड़ा 1890 का है, तो इस टाइम पर बर्थ रेट मतलब आसमान छू रहा था। जापान वाज द वर्ल्ड्स मतलब बिगेस्ट कंट्री जो कि सबसे ज्यादा फर्टिलिटी रेट था वहां पे। और आंकड़ा देखिए यहां से पूरा होके यहां आ गया। ये जो डिप आप देख रहे हैं ना, लगभग 1960 टू 1970 ये बहुत बड़ा डिप आया है बर्थ रेट में। इसमें सबसे बड़ा रीजन ये भी था कि इस टाइम पे वहां की ऑर्थोडॉक्सिटी, जिसको हम ऑर्थोडॉक्स कहते हैं, कंजर्वेशनिस्ट माइस कहते हैं, या फिर पैतृक समाज जिसको हम कहते हैं ना, पुरुष प्रधान समाज, वो काफी ज्यादा घुसा हुआ है कि पुरुष ही जाके काम करेंगे, पुरुष काम करके आएंगे तो फिर महिलाएं घर में खाना बनाएंगी, महिलाएं ही बच्चे पाल पोस कर पैदा कर सकती हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट ये जो डिप आया था वो इसलिए भी आया था क्योंकि यहां पर एक नोशन हो गया था, एक मतलब फहमी हो गई थी गलत कि भाई लड़कियां पैदा होंगी तो आप बर्बाद हो जाओगे, लड़कियां पैदा होंगी तो फिर आप, क्योंकि लड़की तो खैर पैसा कमाएगी नहीं, वो दूसरे घर में जाके खाना बनाएगी, बच्चे पैदा करेगी, तो लोग भ्रूण हत्या भी कर रहे थे, अबॉर्शंस भी हो रहे थे और काफी सारी चीजें हो रही थी, जिसकी वजह से बर्थ रेट ऊपर नीचे हो गया और डेथ रेट काफी डिस्टर्ब हो गया। तो आज का माहौल ये है, आलम ये है कि डेथ रेट ज्यादा है बर्थ रेट से। इनफैक्ट ये वाला इस आंकड़ा देखोगे आप तो न सिर्फ ये वाला जो रीजन है ना बर्थ रेट और डेथ रेट का, ये रीजन China में भी है। China ने अपने पैर पर ही कुल्हाड़ी मारी थी क्योंकि उसने वन चाइल्ड पॉलिसी ले आकर अपने पैर पर ही कुल्हाड़ी मार ली। अदरवाइज China में आ, आलम सही चल रहा था। वन चाइल्ड पॉलिसी की वजह से सब बर्बाद हो गया। 2015 में इन लोगों ने वन चाइल्ड पॉलिसी को बंद कर दिया, लेकिन सोचिए 1968 से चला आ रहा है वन चाइल्ड पॉलिसी कि भैया एक ही बच्चा पैदा करना है। अब जाके मामला सेम सियोल में, साउथ जो South Korea है, South Korea के सियोल में भी जो फर्टिलिटी रेट है 0.8 है। ये पूरे वर्ल्ड का सबसे कम फर्टिलिटी रेट है 0.8। आप समझ रहे हैं, मतलब पर महिला बच्चा पैदा ही नहीं हो रहा, 0.8। China भी इसी सेम सिचुएशन में China जो है वो चल रहा है। और China में भी ये पुरुष प्रधान वाली चीजें काफी हैं, South Korea में भी पुरुष प्रधान वाली चीजें काफी हैं, क्योंकि महिलाओं को आगे बढ़ने नहीं दे रही थी, सिर्फ और सिर्फ पुरुष प्रधान समाज चल रहा था मामला। अब आगे देखते हैं how fertility rate changed over the year. अब देखिए यहां पर जापान भी है, इटली भी है, Spain, Greece, South Korea. Japan कहां से कहां 1962 में कहां पर था, ये देखिए। South Korea कहां से कहां 1962 में कितना ऊपर था, अब जाके 1.21 फर्टिलिटी रेट हो गया। जापान दो, फिर नीचे आया, फिर दा दा दा, फिर ऐसे करके 1.42।
भारत का भी है, भारत की फर्टिलिटी रेट कमेंट करके बताइए कितना है, टीएफआर कितना है भारत का, मैं जानना चाहता हूं। हालांकि इसमें दिख जाएगा आपको। Fertility rate around the world, सबसे कम South Korea जिसकी हम बात कर रहे हैं, फिर सिंगापुर, स्पेन, इटली, China इसमें शामिल है, फिर जापान रेड कलर से हाईलाइटेड है। क्योंकि इनकी पॉपुलेशन काफी कम है इस वजह से रेड कलर से हाईलाइटेड है। और उसके बाद हमारा भारत आता है 2.5 पे। फिर ये सारी कंट्रीज आती हैं जिनकी इकोनॉमी इतनी अच्छी नहीं है, Kenya, Pakistan, Chad, Somalia, Niger, ठीक है। ये भारत 2.5 आता है, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट की बात हो रही है। आइए एक और डेटा देखते हैं कि मीडियन एज क्या है, मतलब एवरेज एज 2021 के हिसाब से औसतन भारत या अन्य देशों में मीडियन एज क्या चल रहा है। औसत जापान की जो मीडियन एज है, ये जापान है, इसका मीडियन एज 48 साल है। मतलब आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो 48 साल वाले एज ग्रुप की है। भारत में देखेंगे तो इंडिया में जो मीडियन एज चल रही है वो है 27 साल, ठीक है। तो भारत फिलहाल इस संकट से अभी दूर दूर तक दिक्कत नहीं आने वाली है, वो भी पॉपुलेशन की या फिर टीएफआर की, डेथ रेट की, अभी ये वाली सिचुएशन में भारत नहीं है। लेकिन हाँ, भारत को भी सीखना चाहिए इन सारी कंट्रीज से। वहीं अगर हम बात China की करें तो China में 37 साल एवरेज मीडियन एज है। कुछ कुछ स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जैसे डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, ये लोग क्या कर रहे हैं ना, ये लोग इनके यहाँ की जो नॉन स्कैंडिनेवियंस हैं, जो कि इनके जमीन पे पैदा नहीं हुए हैं, उनको भी बुला रहे हैं। कुछ तो मुस्लिम भी हैं, कुछ अन्य देश के भी लोग हैं, वहां आते हैं और यहां पर सिटीजनशिप के लिए बहुत लड़ाई झगड़ा नहीं करना पड़ता, उतना पापड़ नहीं बेलना पड़ता है, जाके आप बहुत इजीली वहां के नागरिक बन सकते हैं और स्कैंडिनेवियन कंट्रीज बुला भी रही हैं। तो इसलिए इनकी इन, इनकी पॉपुलेशन भी काफी, मीडियन एज काफी ज्यादा हो रही है, लेकिन ये अपना काम कर रहे हैं उस हिसाब से। फिर पंद्रह पंद्रह चौदह चौदह, मतलब एक एक माँ के पास भैया चौदह चौदह बच्चे हो रहे हैं, इस हिसाब से इन लोगों की है। अच्छा, सरकार क्या कर रही है इसमें? सरकार का बहुत बड़ा रोल है यहां पर। सरकार ने यह कहा है कि अब जापान में जो भी बच्चा पैदा होगा दो साल से नीचे, उनको हम पूरी व्यवस्था देंगे, हम उनको हम खर्चा पानी देंगे। माँ बाप वो पैसा अपने लिए नहीं बल्कि बच्चों के लिए यूटिलाइज करें उनको। उन्होंने बच्चों पर प्रतिबंध नहीं लगाया है, पुरुष हो महिला हो, जितने बच्चे करने उतने बच्चे करो। वहां के सरकार ने पेरेंटिंग पर, यानी कि जो जो पुरुष है वो भी मटर्निटी लीव ले सकता है, उसको कोई दिक्कत नहीं है। सोच के देखिए, अगर एम्प्लॉयज को छुट्टी चाहिए लंबी, घर वर्क फ्रॉम होम करना, बता दीजिए कि भाई वाइफ प्रेग्नेंट है, देखिए मस्त, आपको कोई दिक्कत ही नहीं होने वाली है। साथ ही में जापान बहुत सारी ऐसी चीज कर रहा है, इनफैक्ट बच्चे जो तीन साल से एबव हैं उनको भी सब्सिडाइज्ड एजुकेशन फैसिलिटी का फायदा दिया जा रहा है। साथ ही में नर्सरी फ्री कर दी है।
मतलब इसलिए क्योंकि जापान के लोगों को यह कहना था कि भाई खर्चा बहुत ज्यादा हो रहा है, पैसा बहुत लग रहा है, पैदा करके क्या करेंगे जब आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया है। तो, तो सरकार ने वहां की फ्री नर्सरी भी कर दी है। इस तरह इस प्रॉब्लम से जूझ रही है। पिछले कुछ सालों में सरकार जो है वो काफी फोकस कर रही है जापान के कपल्स को बच्चा पैदा करने की। सेंट्रल और प्रोविंस गवर्नमेंट दोनों एक साथ मिलकर कैश हैंडआउट्स दे रहे हैं पेरेंट्स को, और सब्सिडाइज हाउसिंग भी है, डे केयर भी चल रहा है, और सपोर्ट कर रहे हैं कपल को कि भाई आप इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट कराइए और बच्चा पैदा करने के बारे में सोचिए। It has also opened a conversation about gender disparity in Japan society, जहां पर वुमेन को सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ती थी चाइल्ड केयर की। तो अब वो जेंडर बैलेंस भी यहां पर आ रही है सरकार में। बहरहाल ये सारी की सारी सिचुएशंस हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो यही है कि शहरीकरण, जो शहर का विकास हो रहा है ना, वो लोगों को शिफ्ट करना बहुत जरूरी है वहां पे, और ये सारी की सारी सुविधाएं देना बहुत जरूरी है, क्योंकि लोग शादी करेंगे ही नहीं तो फिर बच्चा कहां से पैदा होगा। जापान में आज की डेट में भी लगभग मैक्सिमम, मैक्सिमम पॉपुलेशन ऐसी है जो कि शादी नहीं करना चाहती, just because of these reasons. एक सर्वे भी हुआ था, उसका यही कहना था कि वहां की पॉपुलेशन कह रही है कि हम आजाद रहना चाहते हैं, हम इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं, हम किसी बोझ को नहीं लेना चाहते हैं। तो हमें लगता है कि वहां पे विचारधारा बदलनी पड़ेगी, सामाजिक आर्थिक स्थिति दोनों को लेकर एक पॉलिसी नियम कानून बनाना पड़ेगा। चलिए, अब तक तो डिटेल आपको समझ में आ ही गई होगी। भारत सुरक्षित है अभी इस वाले सिचुएशन में। China, South Korea और साथ ही में जापान संकट बढ़ने वाला है, अगर जल्द ही कुछ नहीं करें तो दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए आप लोग भी अब रीस्टार्ट करना शुरू कर दीजिए। रीस्टार्ट, अरे बच्चा प्लानिंग नहीं भाई, तैयारी का रीस्टार्ट, मतलब कि IAS, IPS और IFS की तैयारी कर रहे हैं 2025-26 के लिए, तो आपको कल 1 बजे इसी प्लेटफॉर्म पे जुड़ना है। हम रीस्टार्ट से संबंधित कुछ बेहतरीन इनिशिएटिव लेकर आ रहे हैं, जुड़ना ना भूलें 1 बजे कल 1 मार्च को। साथ ही में कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म है, उसको फिल करिए। सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन में मेंटरशिप का बहुत प्रचंड रोल है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म है और टेलीग्राम का लिंक है, वहां जाइए। जिक्र करेंगे हम लोग कि अगर आप कॉलेज से हैं, फुल टाइम या जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो एक स्ट्रैटेजी कैसे बनेगी, क्योंकि एक ही स्ट्रैटेजी सबके साथ काम नहीं कर सकती है। मुझे आपकी कहानी जानना बहुत जरूरी है। कमेंट सेक्शन में कर, कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।